Hello everyone, welcome to my channel Physics by Neetu. Today we will discuss on gravitational potential. देखो gravitational potential क्या है, हम मान रहे हैं हमारे पास एक बॉडी है जिसका मास कैपिटल एम है, इसके अराउंड gravitational field होगी, है ना। अब इस gravitational field में ही अगर कोई पॉइंट पी है, इस पी पॉइंट पे हमें gravitational potential की वैल्यू कैलकुलेट करनी है ड्यू टू this body. तो हम किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, देखो हम किस तरह से डिफाइन करेंगे gravitational potential को, कि अगर आपके पास कोई यूनिट मास की बॉडी है, उसे इन्फिनिटी से उस पॉइंट तक लाने में कितना वर्क डन करना पड़ रहा है। बट कंडीशन क्या है कि ड्यूरिंग this work done, जो भी आप वर्क करोगे उस दौरान क्या होना चाहिए, एक्सेलरेशन नहीं होनी चाहिए प्रोड्यूस उसमें। विदाउट एक्सेलरेशन लेके आना है आपको उस यूनिट मास की बॉडी को कहां से, इन्फिनिटी से लेके उस पॉइंट तक, पी पॉइंट तक, जहां पे आपको gravitational potential की वैल्यू को कैलकुलेट करना है, उसके लिए कितना वर्क डन लग रहा है उसे हम कहते हैं gravitational potential. मींस एक्सेलरेशन उसमें प्रोड्यूस नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है कि वेलोसिटी क्या होनी चाहिए उसकी, कांस्टेंट, मींस काइनेटिक एनर्जी में कोई चेंज नहीं आना चाहिए उसकी, जब हम उसको कहां से लेके आ रहे हैं, इन्फिनिटी से लेके उस पॉइंट तक लेके आ रहे हैं। तो देखो हम किस तरह से इसे राइट डाउन करेंगे। It is defined as the amount of work done in bringing a body of unit mass from infinity to that point without acceleration. Clear हुआ? देखो अभी हम इसके एक्सप्रेशन भी फाइंड आउट करेंगे तो आपको ज्यादा क्लियर होता रहेगा। तो इस, इसे देखो हम किस तरह से राइट डाउन कर सकते हैं। If W is the amount of work done in bringing a body of mass M naught from infinity to a point P. अगर आपको एग्जाम में राइट डाउन करना है तो आप इस तरह से करोगे, ठीक है। हम मान रहे हैं कौन सा वर्क डन है, वो डब्ल्यू वो वर्क डन है, जो हम क्या कह रहे हैं कि हम यूनिट मास को कहां से लेके आ रहे हैं, इन्फिनिटी से लेके पी पॉइंट तक लाने में कितना वर्क डन लगा हमें, उसे हम मान रहे हैं डब्ल्यू वो वर्क डन है, ठीक है। In the gravitational field, gravitational field के अंदर ही है ये पॉइंट पी, है ना, विदाउट एक्सेलरेशन। पर उसमें क्या प्रोड्यूस नहीं होनी चाहिए, एक्सेलरेशन नहीं होनी चाहिए उसमें, ठीक है। तो gravitational potential, gravitational potential को हम डिनोट करते हैं वी से, ठीक है। तो we at point P, उसकी वैल्यू किसके बराबर आएगी, इक्वल टू जो आपके पास वर्क डन लग रहा है, इन्फिनिटी से इस पी पॉइंट तक लाने में कितना वर्क डन लग रहा है उसको, वो डिवाइडेड बाय जितना उसका मास है। अगर हम एम नॉट उसका मास मान रहे हैं तो हम डब्ल्यू डिवाइडेड बाय क्या होगा यहाँ पे, एम नॉट। क्लियर है? ओके। अब देखो इसकी एक्सप्रेशन किस तरह से फाइंड आउट करेंगे हम, तो आपको ज्यादा क्लियर होगा, है ना। देखो expression for gravitational potential at a point, हम क्या कह रहे हैं, हमने एक बॉडी ले ली जिसका मास कैपिटल एम है, ठीक है। अब हमें पी पॉइंट पे gravitational potential की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, और ये पी पॉइंट जो है इस बॉडी के सेंटर से कितना दूर है, आर डिस्टेंस दूर है, ये वाला। आप ये डिस्टेंस अच्छे से देख लेना, ठीक है। देखो यहां से लेके यहां तक का पी का डिस्टेंस कितना है, आर।
क्लियर? ओके, अब हमें क्या फाइंड आउट करना है कि अगर हम कोई मास ले रहे हैं जिसका, कोई बॉडी ले रहे हैं जिसका मास कितना है, एम नॉट है, ठीक है, एम नॉट है उस बॉडी का मास, आप टेस्ट मास भी कह सकते हो इसे, ठीक है। ओके, अ-, अभी देखो हमने वैसे इसमें तो हम यूनिट मास लेते हैं, ठीक है, पर अभी हम सपोज करके कर रहे हैं कि जो आपके पास बॉडी है उसका मास कितना है, एम नॉट है, ठीक है। उस बॉडी को आपको कहाँ से लेके आना है, इन्फिनिटी से लेके इस पी पॉइंट तक लाने में कितना वर्क डन करना पड़ रहा है हमें, हमें वो चीज़ निकालनी है, तभी हम gravitational potential की वैल्यू कैलकुलेट कर पाएंगे। क्लियर है? ओके, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम स्मॉल वर्क डन की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। हम स्मॉल वर्क डन निकालेंगे और उसको फिर हम इंटीग्रेट कर देंगे, ठीक है। देखो कैसे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे ना लेके उस जो आपके पास मास है एम नॉट, जो बॉडी जिसका मास एम नॉट है उसे इन्फिनिटी पे ना लेके हम ए पे कंसीडर करेंगे, ए पॉइंट पे, ठीक है, सिर्फ कैलकुलेशन के लिए। हम क्या कर रहे हैं कि वो जो बॉडी है जिसका मास एम नॉट है वो कहाँ पे प्लेस है, ए वाले पॉइंट पे प्लेस है, ये भी gravitational field के अंदर ही है, ठीक है। या-, यहाँ पे प्लेस है वो ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट तक उसे हम मूव करवा रहे हैं पहले, तो कितना वर्क डन करना पड़ रहा है, स्मॉल वर्क डन करना पड़ेगा, ठीक है। ए से लेके बी तक का डिस्टेंस कितना है, डी एक्स। पहले हम ये वाला वर्क डन निकाल लेंगे, फिर हम उसे इंटीग्रेट कर देंगे। क्लियर हो रही है बात? वही चीज देखो राइट डाउन की हमने, suppose a body of mass M naught is placed at point A, ठीक है। अब हम क्या सपोज कर रहे हैं कि वो बॉडी कहाँ है, यहाँ पे प्लेस है ए पॉइंट पे एट डिस्टेंस एक्स, और इस वाली बॉडी का एम नॉट का, ठीक है, इस वाली बॉडी से कितना डिस्टेंस दूर है वो एक्स, क्योंकि ये वाला डिस्टेंस तो हमें चाहिए होगा, है ना, क्योंकि जब हम ग्रेविटेशनल फोर्स निकालते हैं तो इस डिस्टेंस का स्क्वायर करते हैं, है ना। कितनी दूर है इस बॉडी से वो एक्स, यहाँ पे हमने प्लेस किया एक बॉडी, क्लियर हो रहा है, X from a body of mass M, इतना दूर है यहाँ पे ये। अब इस वाली बॉडी पे इस वाली बॉडी की वजह से क्या लगेगी, ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगी, है ना। ये वाली बॉडी इस बॉडी को अपनी तरफ क्या करेगी, अट्रैक्ट करेगी, है ना। और ये वाली बॉडी का मास तो बहुत ज्यादा है और ये इसका मास कितना लेते हैं हम, टेस्ट मास बहुत कम लेते हैं, है ना। तो gravitational force acting on mass M naught, इस पे जो ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगी ड्यू टू मास, जो ये वाली बॉडी है due to mass M, capital M, मैंने मास ही राइट डाउन किया है ना, बॉडी बोल सकते हो आप, है ना, बॉडी जिसका मास कितना है कैपिटल एम, तो कितनी फोर्स लगेगी, एफ इक्वल टू जो ग्रेविटेशनल फोर्स कितनी लगती है, कैपिटल जी, इसका मास कैपिटल एम है और ये टेस्ट मास कितना है एम नॉट डिवाइडेड बाय इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है एक्स, उसका स्क्वायर, इतनी फोर्स लगेगी यहाँ पे। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम क्लियर है यहाँ तक, है ना, इतनी फोर्स लगेगी इस पे। अब हमें निकालना है यहां से लेके यहां तक मूव करवाने में कितना वर्क डन करना पड़ा हमें, ठीक है। तो वो वाला वर्क डन कैसा लेंगे हम, D W, because small work done find out कर रहे हैं, है ना। तो स्मॉल वर्क डन को हम राइट डाउन कर सकते हैं कैसे, देखो यहाँ पे डी डब्ल्यू, और डी डब्ल्यू किसके बराबर होगा, F dot D X, force dot D X, है ना, ये वाली चीज हो जाएगी यहाँ पे।
F dot D x, है ना। अब देखो F dot D x, F और डी एक्स के बीच में एंगल कितना है, ग्रेविटेशनल फोर्स किस डायरेक्शन में लग रही है, इस डायरेक्शन में लग रही है, है ना, बिकॉज ये वाली बॉडी इस बॉडी को क्या कर रही है, अट्रैक्ट करती है। ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होती है, ऑलवेज अट्रैक्टिव इन नेचर, है ना। तो फोर्स इस डायरेक्शन में लग रही है और हम उस बॉडी को जो जिसका मास एम नॉट है उसे मूव भी कहाँ से कहाँ कर रहे हैं, इसी डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। क्लियर हो रही है आपको बात? देखो डी एक्स भी किस डायरेक्शन में है, इसी डायरेक्शन में है और फोर्स भी इसी डायरेक्शन में लग रही है, तो दोनों के बीच में एंगल कितना होगा, जीरो, है ना। तो हम यहाँ पे क्या राइट डाउन कर सकते हैं, F D x cos of zero, है ना। तो ये किसके बराबर आ जाएगा, एफ डी एक्स के बराबर। कोई प्रॉब्लम यहाँ पे, हम राइट डाउन कर सकते हैं ऐसे इसको, है ना। अब ये वैल्यूज पुट कर दो, देखो और जब वैल्यूज पुट करेंगे तो कितनी फोर्स लग रही है, देखो फोर्स की वैल्यू पुट करो, G M M naught divided by x square और साथ में क्या है आपके पास डी एक्स, ये आ जाएगी आपके पास डी डब्ल्यू की वैल्यू, है ना, स्मॉल वर्क डन की वैल्यू है। अब हमें क्या करना है, हमें तो टोटल वर्क डन निकालना है, कहां से कहां तक, कि उस बॉडी को हम कहां से कहां तक लेके आ रहे हैं, इन्फिनिटी से लेके, देखो यहां से लेके इन्फिनिटी से लेके कहां तक, पी पॉइंट तक लेके आना है आपको उसको, है ना। तो हम इंटीग्रेट कर देंगे, देखो इस एक्स को कहां से कहां तक इंटीग्रेट करना पड़ेगा, ये सब तो कांस्टेंट टर्म आ जाएगी, देखो जी एम एम नॉट ये तो बाहर आ जाएगी इंटीग्रेशन से जब भी हम करेंगे, है ना। तो हमें एक्स की जो लिमिट है वो कहां से कहां पुट करनी पड़ेगी, इन्फिनिटी से लेके, देखो कहां से हम उसको कहां से कहां लेके आएंगे, देखो इन्फिनिटी, इन्फिनिटी से लेके आ रहे हैं तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, इन्फिनिटी जब बॉडी आपके पास कहां प्लेस है, एम नॉट वाली बॉडी जिसका मास एम नॉट है, इन्फिनिटी पे, इन्फिनिटी से लेके आ रहे हैं कहां तक, पी पॉइंट तक, है ना। और पी पॉइंट का डिस्टेंस कितना है, देखो आर। क्लियर हो रहा है? बहुत से बच्चों को ये चीज समझ नहीं आती है कि हमने इन्फिनिटी से लेके आर डिस्टेंस तक क्यों किया, ठीक है, उस बॉडी को हम कहां से लेके आ रहे हैं, इन्फिनिटी से लेके, तो इन्फिनिटी से लेके एक्स कहां से कहां वेरी कर रहा है, इन्फिनिटी से लेके कहां तक लेके आएंगे उसको, फिर हम एक्स ना लेके कहां तक लेके आएंगे, आर तक। पी पॉइंट का डिस्टेंस कितना है इस बॉडी, इस वाली बॉडी के सेंटर ऑफ उससे, सेंटर से, है ना, कितना है आर, तो इन्फिनिटी से आर तक इसको इंटीग्रेट कर देंगे तो फुल वर्क डन निकल जाएगा। क्लियर? ओके, तो देखो विजिबल है इस तरह से। अब देखो हमने क्या कर देना है, इसको इंटीग्रेट कर देना है। देखो पहले मैं वही चीज राइट डाउन कर लेती हूँ। डी डब्ल्यू किसके बराबर आ गया था आपके पास, G M M naught divided by x square into d x, है ना। अब हमें इसे इंटीग्रेट करना है। इंटीग्रेट कहां से कहां तक करेंगे, देखो इन्फिनिटी से लेके कहां तक, आर तक।
है ना, आर डिस्टेंस तक करना है। तो यहाँ पर भी इंटीग्रेट करेंगे, कहाँ से कहाँ तक, इन्फिनिटी से लेके इंटीग्रेट कर देंगे हम इसे कहाँ तक, आर तक इंटीग्रेट कर देंगे, है ना। तो यहाँ पे आ जाएगा करके इंटीग्रेशन, देखो total work done, total work done आ गया डब्ल्यू, है ना। और ये वर्क डन कहाँ से कहाँ तक है, हम जब उस मास को जिसका मास एम नॉट है उसे हम बॉडी को कहाँ से कहाँ तक लेके आ रहे हैं, इन्फिनिटी से लेके पी पॉइंट तक, इन्फिनिटी से लेके पी पॉइंट तक लाने में, इन्फिनिटी से पी पॉइंट तक लाने में कितना वर्क डन लगा, ये चीज आएगी यहाँ पे, है ना। ये इक्वल टू आ जाएगा आपके पास। देखो अब इसको हम इंटीग्रेट करते हैं, जी एम एम नॉट, ये तो कांस्टेंट टर्म्स है, है ना, ये बाहर आएँगे इंटीग्रेशन से और अंदर इंटीग्रेशन रह जाएगी इन्फिनिटी टू आर, किसकी, वन बाय एक्स स्क्वायर, है ना। वन बाय एक्स स्क्वायर को कैसे राइट डाउन कर सकते हो, एक्स की power minus two into d x, इसकी इंटीग्रेशन होगी। तो अब देखो जी एम एम नॉट और इसकी इंटीग्रेशन सिंपल देखो क्या आ जाएगी, एक्स की पावर माइनस टू की क्या होती है, minus two plus one divided by minus two plus one, और यहाँ पे zero to sorry infinity to R. अब देखो जी एम एम नॉट और इधर क्या आ जाएगा आपके पास, एक्स की पावर माइनस वन और यहाँ पर भी minus one, infinity to R, और ये सॉल्व करके आ जाएगा जी एम एम नॉट, है ना। और ये वाली चीज क्या आ जाएगी, देखो यहाँ पे हम राइट डाउन कर सकते हैं कितना, माइनस वन, है ना, ये माइनस इधर आ जाएगा और एक्स की पावर माइनस वन मीन्स ऐसे आ जाएगा नीचे, ये आ गया सॉल्व करके इन्फिनिटी टू आर। अब लिमिट्स पुट करो तो जी एम एम नॉट और अंदर जब लिमिट पुट करेंगे तो क्या आएगा, देखो ये अपर लिमिट पुट करेंगे माइनस वन बाय आर, ठीक है, माइनस अंदर भी माइनस है वन बाय इन्फिनिटी एक्स की जगह, कोई problem, upper limit minus lower limit, ये वाली लिमिट माइनस, ये पहले माइनस था तो माइनस वन बाय इन्फिनिटी। अब यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो आ गया G M M naught minus one by R, minus minus हो जाएगा प्लस वन बाय इन्फिनिटी क्या होता है जीरो, तो आ गया सॉल्व करके आपके पास जी एम एम नॉट, ये माइनस हमने बाहर ले लिया, मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ पे आ गया आर। क्लियर, ये वाली बात आ गई यहाँ पे। ये कौन सा वर्क डन है, वर्क डन जब हमने इन्फिनिटी से पी पॉइंट तक उसको, हम जो भी आपके पास टेस्ट मास है उसको इन्फिनिटी से पी पॉइंट तक लेके आ रहे हैं। क्लियर हुई ये वाली चीज आपको? अब देखो ये तो वर्क डन निकल गया है ना। अब gravitational potential at a point P पे निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, V P equal to W divided by M naught, है ना। तो डब्ल्यू, डब्ल्यू कौन सा, डब्ल्यू इन्फिनिटी से लेके पी पॉइंट तक लाने में जितना आपको वर्क डन करना पड़ रहा है डिवाइडेड बाय एम नॉट। तो ये वाली वैल्यू कौन सी आ जाएगी आपके पास, minus G M M naught divided by आर और साथ में क्या आ जाएगा यहाँ पे एम नॉट, एम नॉट से एम नॉट कैंसिल, है ना। तो वीपी की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, देखो gravitational potential at a point क्या आएगी उसकी, minus G M capital M divided by R. ये, ये वैल्यू आपकी आ गई, देखो ये आपको हमेशा याद रखनी है, ठीक है। Gravitational potential at point P निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, माइनस जी कैपिटल एम, जिसकी वजह से हमें निकालना है, डिवाइडेड बाय आर। अब अगर आप किसकी बात करो यहाँ पे, अर्थ की बात करें अगर हम, है ना, तो अर्थ की वजह से क्या होगा, आर की जगह क्या आ जाएगा यहाँ पे, कैपिटल आर जिसका रेडियस है, वो वाली वैल्यू आ जाएगी यहाँ से। इन्फिनिटी से वहाँ तक लेके आने में कितना आपको वर्क डन लगना पड़ रहा है, या आर डिस्टेंस क्या हो जाएगा, पी पॉइंट क्या होगा, अगर ये इसको अर्थ मान लेंगे आप, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा वो, उसका रेडियस कितना हो जाएगा, कैपिटल आर। क्लियर है। अब देखो कि नेगेटिव साइन यहाँ क्यों आ रहा है, ये भी अंडरस्टैंड करना बहुत जरूरी है। यहाँ पे नेगेटिव साइन क्यों आ रहा है, देखो अभी ध्यान से, मैंने पहले आपको एक्सप्लेन नहीं किया बिकॉज पहले मुझे लगा मैं अच्छे से आपको एक्सप्रेशन अंडरस्टैंड करवा दूँ। अब देखो आप ध्यान से, यहाँ हुआ क्या है बेसिकली। देखो हमने क्या कहा, हमने एक बॉडी ली जिसका मास एम नॉट है, उसे हमें मूव करवाना है यहाँ से लेके यहाँ तक। क्लियर है? ओके। देखो आप बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे और वो ठीक भी है, है ना। देखो इस वाली बॉडी का मास बहुत ज्यादा है और ये वाली बॉडी इस बॉडी को तो अट्रैक्ट करेगी अपनी तरफ, इसका मास तो बहुत कम है, है ना। तो हमें वर्क डन करने की तो कोई जरूरत ही नहीं है, आप तो ऐसा कह सकते हो ना, क्या क्यों? क्योंकि ये, ये वाली बॉडी इसका मास बहुत ज्यादा है, ये तो इस वाली बॉडी को ऐसे ही अट्रैक्ट कर लेगी और ये वाली बॉडी तो भागती हुई चली जाएगी इसके पास। तो क्या वर्क डन करने की, हमें क्या वर्क डन करने की जरूरत है, वो तो अपने आप ही चली जाएगी इसकी तरफ, है ना। पर देखो कंडीशन एक और भी है, वर्क डन करना है हमें इस बॉडी को यहाँ से यहाँ तक मूव करवाने में कितना वर्क डन लग रहा है, ठीक है, वो चीज है। बट हमें वो वर्क डन करना कैसे है कि ड्यूरिंग दैट वर्क डन जो आपके पास एक्सेलरेशन की वैल्यू नहीं होनी चाहिए उसमें, उस बॉडी में एक्सेलरेशन प्रोड्यूस नहीं होनी चाहिए, मीन्स उस बॉडी की काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज नहीं होनी चाहिए, वो सेम रहनी चाहिए, ठीक है। पर देखो अभी होगा क्या, ये वाली बॉडी का मास बहुत ज्यादा है तो ये वाली बॉडी तो इस वाली बॉडी को यूँ ही खींच लेगी अपनी तरफ, और जैसे ही वो इसको अट्रैक्ट करेगी और ये तो क्या करेगी, फास्ट मूव करेगी, फास्ट मूव करेगी तो इसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो जाएगी। बट हम तो वो नहीं चाहते, हम तो चाहते हैं कि हम इस बॉडी को यहाँ से यहाँ तक जाना है बट काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज नहीं होनी चाहिए, बहुत स्लोली स्लोली जानी चाहिए वो। और वो कब पॉसिबल होगा, देखो आपने बहुत ध्यान से सोचना है, आप प्रैक्टिकली अपने दिल में सोच के देखो कि हम क्या, मैं क्या कहना चाह रही हूँ। यहाँ से लेके यहाँ तक मूव करवाना है, पर हमें कैसे करना है, स्लोली स्लोली मूव करना है। तो क्या करना पड़ेगा हमें, इस बॉडी पे एक फोर्स लगानी पड़ेगी अपोजिट डायरेक्शन में, लगानी पड़ेगी कि नहीं, है ना, ताकि हम क्या कर सकें, इस वाली ये जो अट्रैक्शन है फोर्स की, जो ये वाली बॉडी इस पे अट्रैक्ट कर रही है, उसे अपोज कर सकें हम। हमें क्योंकि फास्ट मूव नहीं करना है इसके पास, हमें तो स्लोली स्लोली जाना है। और वो कब पॉसिबल है, जब इस बॉडी पे हम कैसी फोर्स लगाएँ, इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएँगे। जब हम इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहे हैं तो हमें वर्क डन करना ही पड़ेगा फिर, है ना। तो इसलिए हमें वर्क डन करना पड़ रहा है। वो वाला वर्क डन जो है वो क्या हो जाता है फिर एज ए पोटेंशियल, इस पोटेंशियल के, अ, फॉर्म में क्या हो जाता है, वहां पे स्टोर हो जाता है। समझ रहे हो आप, है ना। नहीं तो हम तो क्या कहेंगे, हमें तो जरूरत ही नहीं है वर्क डन करने की, वर्क डन जीरो होना चाहिए, बिकॉज ये तो इसको अपनी तरफ खींचेगा, ये भागता हुआ इसके पास चला जाएगा। बट हम ये नहीं चाहते हैं, हम चाहते हैं ये बॉडी यहाँ से यहाँ मूव करे बट उसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज ना हो। और वो कब पॉसिबल है, वो तभी पॉसिबल है जब हम यहाँ पे एक फोर्स लगाएं इसके अपोजिट डायरेक्शन में, और वो ऑलमोस्ट इसके इक्वल होनी चाहिए, है ना। थोड़ी सी ये वाला फोर्स ज्यादा होनी चाहिए तभी वो इस तरफ मूव करेगा, है ना। बट इस डायरेक्शन में हमें फोर्स लगानी पड़ेगी ताकि हम भागते हुए इस तरफ ना ले जाएं, ये वाली बॉडी भागती हुई इसकी तरफ ना जाए, काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज ना हो। क्लियर हो रहा है मैं क्या कहना चाह रही हूँ, है ना। जैसे कि मान लो आपका एक फ्रेंड है यहाँ पे खड़ा हुआ, ठीक है, ये रस्सी है, आप यहाँ पे, आपका मास बहुत स्मॉल है, अब ये तो आपको क्या करेगा, एकदम से खींच लेगा और आप भागते हुए चले जाओगे इसके पास। पर हम चाहते हैं कि ये, ये वाली जो बॉडी है वो जाए यहाँ से यहाँ तक, बट उसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज ना हो। तो हमें क्या करना पड़ेगा, आपको ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इस तरफ अट्रैक्ट हो रहे हो आप, हमें फोर्स लगानी पड़ेगी आपको किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में, ताकि आप भागते हुए उसके पास ना जाओ, है ना। जाओ, क्योंकि जाना, जाना तो आपको उधर ही है, है ना, क्योंकि हमें यहाँ से यहाँ तक उस बॉडी को लेके जाना है, पर कैसे कि काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज ना हो। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगानी पड़ेगी। अब वो वाली जो डायरेक्शन है, देखो जो वर्क डन हो रहा है, है ना, वो इसलिए क्या हो रहा है क्योंकि फोर्स इस डायरेक्शन में लग रही है और ग्रेविटेशनल जो फोर्स है वो इस डायरेक्शन में है, और हमें कहाँ लगानी पड़ रही है फोर्स, इसमें, इस डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में, इसलिए वो वाली वैल्यू क्या आ रही है, नेगेटिव आ रही है। तो देखो आपको आई थिंक ये क्लियर हो गया कि नेगेटिव साइन वहां क्यों है, है ना, बिकॉज हमें क्या करना पड़ रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगानी पड़ेगी, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में, और हमें इस डायरेक्शन में फोर्स लगानी पड़ रही है ताकि काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज ना हो बॉडी की, है ना, इसलिए ये नेगेटिव साइन होता है। क्लियर? तो आई थिंक आपको क्लियर हो गया। देखो, थैंक यू।